नमस्कार दोस्तों, NEET UG 2022 में कितने नंबर आपके होने चाहिए कि आपका जो है सरकारी जो कॉलेज है उसमें एडमिशन आराम से हो जाए। तो कुछ एक्सपर्ट की राय है यहाँ पर जिन्होंने ये अपडेट किया है। NEET UG 2022 cut off. NEET UG परीक्षा देश भर के एग्जाम सेंटर पर 17 जुलाई को आयोजित की गई थी। कम फीस वाले सरकारी कॉलेजों में मेडिकल की सीट पाने वाले कैंडिडेट का स्कोर काफ़ी अच्छा होना चाहिए। सरकारी सीटें सबसे पहले भर जाती है, जिसके लिए अच्छा स्कोर बेहद ज़रूरी है। जानते हैं कि कितना स्कोर आपको सरकारी सीट की जो सीट मिलने के लिए संभावना है उसके लिए आपको जो है ज़रूरी होना चाहिए। नीट का एग्ज़ाम है जो आपका 17 जुलाई को पूरे देश में हुआ था। इस परीक्षा में 18 लाख से अधिक जो कैंडिडेट है वो शामिल हुए। अब अपने रिजल्ट का इंतज़ार सभी को है। उम्मीदवार अपने रिजल्ट के आधार पर ही मेडिकल कॉलेजों में एडमिशन पा सकेंगे। और बता दें कि जितने भी कम फीस वाले सरकारी कॉलेज हैं, मेडिकल कॉलेज की सीट पाने वाले जो कैंडिडेट हैं उनका स्कोर काफ़ी अच्छा होना चाहिए। सीटें सबसे पहले जो है भर जाती हैं, जिसके लिए अच्छा स्कोर होना बहुत ज़रूरी है। नोएडा के मेडिकल कॉलेज में एडमिशन एग्जीक्यूटिव आयुषी पटेल के अनुसार जनरल कैटेगरी के लिए ए आई के पंद्रह परसेंट कोटा के तहत सरकारी कॉलेज में एडमिशन पाने के लिए उम्मीदवार को साढ़े छः सौ से अधिक का स्कोर जो है करना होगा। और वहीं स्टेट कोटा स्टेट कोटा पर पचासी फीसदी सीटों पर 600 से अधिक स्कोर वाले उम्मीदवार सरकारी सीट पर एडमिशन पा सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो उम्मीदवारों के लिए यह कट ऑफ ए आई के सीटों के लिए 640 और स्टेट सीटों के लिए 590 तक रह सकता है। एससी कैटेगरी के लिए ए आई क्यू काउंसलिंग में सरकारी सीट पाने के लिए साढ़े चार सौ का स्कोर सुरक्षित माना जा सकता है, जबकि स्टेट कोटा के लिए तीन सौ पचासी तक का स्कोर जरूरी है। एसटी कैटेगरी के लिए 400 का स्कोर सीट पर एडमिशन मिल सकता है। अगर कैंडिडेट इन संभावित कट ऑफ से अधिक अटैम्प्ट किया करता है तो सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिलने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों आपको पता लग गया होगा, अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कितने तक के स्कोर के आसपास जो है सरकारी कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। अधिक जानकारी के लिए जो है आप रेगुलर विजिट करते रहे और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।